Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Sudhir Raj sir.
Concept तो आज वकील साहब ने बढ़िया बता दिया।
नहीं सर, बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया सर, अफसर जी ने बहुत बढ़िया बताया सर।
हाँ, मैं तो ये सोच रहा था कि सर्दी हो रही है और एक कप चाय पी ली जाए बना के, तो मैं थोड़ा झपकी मारी तो पता चला कि मैं मैदान में पहुंच गया, वहां ठंड पड़ी हुई है।
Yes sir.
तो चाय बनाने का सामान तो सारा था, कोले पड़े हुए थे चारों तरफ, एक एक कोला जल रहा था चारों तरफ। अब एक एक कोले पे चाय बना, बनाने के लिए मुझे जब तक मैं कॉन्सेप्ट सुन रहा था तब तक ये सोच रहा था कि इतने सारे कोले अलग-अलग पड़े हुए हैं और सब जल रहे हैं, कोई भुज रहा है, मेरी चाय क्यों नहीं बन रही। तो तभी वहां श्रमण संघ का एक आदमी आया और उसने कहा बेवकूफ, इन कोलों को इकट्ठा कर, तभी तो भट्टी बनेगी, तभी चाय बनेगी। ये कंसेप्ट है कि भाई एक कोला कभी चाय नहीं बना सकता, चाय बनाने के लिए सारे कोले इकट्ठे करने पड़ेंगे तब वो जलेंगे, एक कोला जलता भी नहीं है। और यहाँ इन्होंने सारे हमारे कोयले अलग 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 ले रखे हैं और ये आपस में लड़ रहे हैं, कह रहे हैं मेरा कोला बड़ा है, मेरा कोयला छोटा है, मेरा कोयला जल रहा है, मेरा भुज रहा है, और चाय नहीं बन रही हमारी, और हम तो सारे ठंड के मारे मरे जा रहे हैं। यहाँ जो मैंने वकीलों में आग देखी, जो हमारे वकील के लोग थे, कि उन्हें कितना समाज की मदद करने के लिए कितना जज्बा है कि एक शिकायत आए नहीं और सारे लोग उस शिकायत पे अपनी जो जितना भी समाधान है वो देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और मन से कोशिश कर रहे हैं कि ये जो समस्या का समाधान हो जाए। दूसरी समस्या आई तो फिर उन्होंने पूरी ताकत लगाई कि भाई समस्या का समाधान हो जाए, और समस्या के समाधान के लिए लड़ रहे हैं कि भाई समस्या है तो उसकी समाधान होना चाहिए। यानी सबकी जिज्ञासा है, सबका मन है समस्या का समाधान करने के लिए, मगर समस्या का समाधान नहीं हो रहा है, क्योंकि जो समस्या है वो समस्या कुछ और है और समाधान कुछ और हो रहा है। इसलिए ना समस्या है ना समाधान है, बात कुछ और चल रही है। वो बात सारे सारे आप लोग जानते हैं। मगर जैसे डॉक्टर ओपीडी लगाते हैं बुधवार को, वैसा ही अब वकीलों की ओपीडी लगने का समय आ गया है। और वकीलों का एक दिन यहाँ जो नेशनल काउंसिल है, जो इंटरनेशनल काउंसिल है, यहाँ जो टीम है नेटवर्किंग की, जिसके चेयरमैन, अ, हमारे भाई समर संगी प्रकाश सिंह जी हैं। सुनने हैं प्रकाश सिंह सर? प्रकाश सिंह सर सुनने हैं क्या? तो वो, अ, सोमवार को कोई ना कोई यहाँ प्रस्ताव लेके आए कि अब यहाँ हर दिन चुन देख लें जो भी एडवोकेट्स हैं कि वो यहाँ दो घंटे की अपनी ओपीडी दें, यानी दो घंटे की काउंसलिंग दें, दो घंटे की लोगों को सुने। यहाँ प्लेटफॉर्म पे टाइम बड़ा कीमती होता है समस्या और सुनने का, समाधान करने का। और जैसा SUPREME COURT के एडवोकेट ABHISHEK RAJ जी ने बताया कि सारी बातें यहाँ सुनने की और जानने की नहीं होती हैं। तो जैसे ओपीडी में डॉक्टर यहाँ नहीं चर्चा करते, क्योंकि यहाँ बहुत सारे डॉक्टर आते हैं मगर अपने मरीजों को यहाँ लेकर नहीं आते। वैसे ही वकील भी अपनी समस्या और अपने क्लाइंट की समस्या को यहाँ लेकर आने की बजाय वो दो घंटे, तीन घंटे का अलग से कार्यक्रम लगा लेंगे। ऐसा प्रस्ताव सोमवार को हाउस में लेके आएँगे, सारे वकील उसमें होंगे जो जो इसके सक्रिय कार्यकर्ता हैं और ये काम हो जाएगा। और सोमवार को जो तीन प्रपोजल आने वाले हैं, जिसमें सीनियर सिटीजन यानी बड़े लोगों का संघ और जिसके अंदर जो संघ आने वाला है, इधर वकीलों का संघ और जो संघ आने वाले हैं, महिलाओं का संघ आने वाला है और इंटरनेशनल लोगों का संघ आने वाला है, तो उसमें मैं चाहूँगा कि जो एडवोकेट लोग हैं वो भी अपने संघ का प्रपोजल डालें इसमें, क्योंकि अब उनका संघ बनने का समय आ गया है और पूरा समण एडवोकेट संघ बनेगा, इंटरनेशनल समण एडवोकेट संघ बनेगा, तो प्लेटफॉर्म मिलेगा, तो वहाँ समस्या और समाधान बहुत तेजी से होगा। और जब तक हम जुड़ेंगे नहीं तब तक हम जीतेंगे नहीं। और वो जैसा एडवोकेट ABHISHEK RAJ जी ने बताया कि एडवोकेट तो सीधे सीधे बाबा साहब की संतान होते हैं, क्योंकि बाबा साहब संविधान के जनक हैं और सारा का सारा SUPREME COURT का चीफ जस्टिस भी संविधान की औलाद है, यानी कि बाबा साहब की औलाद है। बाबा साहब ने जो संविधान बनाया है, सारे लोग जितने बड़े से बड़े छोटे छोटे हैं, सब उनके बच्चे हैं। तो इसके जो महानायक हैं, इसके जो पितामह हैं, वो तो बाबा साहब Ambedkar हैं। तो जब बाबा साहब Ambedkar की संतान सारे एडवोकेट्स हैं तो उनका दायित्व डबल हो जाता है, क्योंकि बाबा साहब का नाम साथ में है और ऊपर से वो कानून के पंडित हैं, इसलिए उनको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और अपना समर संघ इसी सोमवार को उनको एडवोकेट वाला बना लेना चाहिए। सारे वकील जितने भी हैं बाकी जुड़ जाएँगे और उनको अपना नेशनल एडवोकेट ABHISHEK RAJ जी हैं क्या?
जी।
वो आपका तेलंगाना में जो एडवोकेट का संघ की बात हो रही थी उसमें कुछ बात बनी क्या आगे?
नहीं, हमने जो ये अभी जो प्रिलिमिनरी हमारा डिसीजन है या जो प्रिलिमिनरी अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं वो ये है कि जो एडवोकेट्स की नेशनल मीट हो वो तेलंगाना में हो, क्योंकि तेलंगाना में जो हमारे बहुत सारे वकील भाई हैं वो बहुत एक्टिव हैं। उस बारे में अभी बात हो रही है, जैसा होगा वो हाउस को बता देंगे।
तो आप अपने वकील भाइयों सबसे बात करके सोमवार को इसको जो एडवोकेट का श्रवण संघ है उसकी प्रपोजल लेके आइए और उसको पास कराइए ताकि आपका काम तेज चल सके। तो ये काम जो जितना भी चल रहा है, क्योंकि ये घटक सारे के सारे घटक बनेंगे।
जी, जी।
दरअसल ये पुराने समय में भी घटक थे। आपको जान के बड़ी खुशी होगी कि बाबा साहब तो संविधान के पिता में हैं ही, मगर न्याय बनाने के, न्यायालय बनाने के जो कोर्ट हैं उसको बनाने के जो पिता में हैं वो बुद्ध हैं। बुद्ध ने कोर्ट बनाना सिखाया और जिसको आप चंदा बोलते हैं ये इच्छा से बनती थी, यानी कि इसका जो नाम था वो नाम बोट से पड़ा हुआ है और जो नाम पूरा का पूरा जो जिसमें चलता है वो सारे के सारे वोटिंग सिस्टम को बुद्ध ने बनाया। और बुद्ध पहले वो अभिकरण के मालिक थे जो न्याय करते थे और जहाँ न्यायालय होता था और सारे भिक्षुओं को उन्होंने सिखाया।
ये सारा का सारा विनय पीटक में लिखा हुआ है, इसके नियम लिखे हुए हैं और इसके कितने कमाल के नियम हैं कि वो ये कहते हैं कि जज वो बनेगा जो बायस ना हो, जिसके दिमाग में पहले से कोई जजमेंट ना हो और जो बिल्कुल शुद्ध हो, वैसा व्यक्ति जज जज बनेगा, उसमें जज बनने के नियम भी हैं। यानी कि ये सारी प्रक्रिया समण समाज की है, कानून देने की, कानून लेने की, और संविधान जो नाम है असली, वो संविधान नाम भी सारा सारा पाली का है। आप ध्यान देना कि ये संविधान बोलते हैं तो कहीं ये विसंविधान भी होता है। तो संविधान सिर्फ़ भारत के अंदर होता है और भारत के बाहर जहाँ से लोग आते हैं, वहाँ विसंविधान होता है और ये प्राकृतिक है, यानी संविधान और विसंविधान दोनों होने प्राकृतिक है। इसका नियम कैसे होता है? जैसे शेरों का झुंड होता है तो शेरों का पूरा जीवन किलिंग पर जाता है, यानी कि वो हिंसा करते हैं। जब वो हिंसा करते हैं तो उसके परिणाम उनके जीवन में आते हैं। जब शेर बूढ़ा हो जाता है तो घर की जितनी शेरनियाँ हैं और जो जवान शेर हैं, उस शेर को निकाल के कबीले से बाहर कर देते हैं। यानी पंद्रह और बीस लोगों का जो उनका गुट है, उनका जो संघ है, शेरों का संघ है, उससे निकाल के बाहर कर देते हैं। और उसके बाद वो शेर सड़ सड़ के मरता है या जहाँ बाहर निकले हुए चार पाँच बूढ़े शेर होते हैं, वहाँ जाके वो एक दूसरे को काटते मारते रहते हैं। शेर को शिकार करना नहीं आता क्योंकि वो परजीवी होता है, जैसे बाहर के लोग यहाँ आए, उनको काम करना नहीं आता, वो परजीवी होते हैं और वो यहाँ छदम से अपना खाना प्राप्त करते हैं, हम लोगों के शोषण प्राप्त करते हैं। वैसे ही जो शेर हिंसा करने वाले हैं, वो परजीवी होता है और वो मर जाता है। ये विषम विधान का नियम है, क्योंकि हिंसा वो करता है और हिंसा का जवाब उसे हिंसा से मिलता है, ये विषम विधान है। उसके घर के लोग ही, उसके खुद के बच्चे उसको बाहर निकाल देते हैं। और दूसरा विधान है हंसों का, जो समता पर आधारित है। अगर एक हंस नहीं मर जाए तो दूसरा हंस उसके बिना खाना नहीं खाता, मर जाता है। एक बत्तख अगर जिसका जीवन साथी मर जाए, मेल, नर या नारी तो दूसरा जो बत्तख होता है वो या तो ऊपर से आसमान से गिर के और अपने पंख बंद कर लेता है और नीचे आके अपना सर पटक के मर जाता है, या किसी ट्रैफ़िक के आगे आगे, कार वगैरह के आगे आगे, गाड़ी के आगे जाके मर जाता है, या पानी में डुबकी लगा के भी कभी कभी आत्महत्या कर लेते हैं। यानी कि दो विधान हमेशा चलते हैं। ये विषम विधान हमारे यहाँ का नहीं है, हमारे यहाँ का संविधान है। इसीलिए भगवान बुद्ध ने समता शब्द दिया है और इसी सम विधान को बाबा साहब ने संविधान करके लिखा है। तो ये जो संविधान है, ये संविधान तब तक चलता है जब तक के इसको चलाने वाले समता पर हैं। अगर वो विषमता पे आ गए तो इस संविधान का भी विषम विधान बना देते हैं वो लोग। आप ये मत समझना कि किताब में कोई ताकत है, किताब में कोई ताकत नहीं है, जैसा कि एडवोकेट ABHISHEK RAJ ने बताया। किताब को चलाने वालों के मन कैसे हैं, उसमें ताकत है। तो अगर चलाने वालों के मन विष से भरे हुए हैं, विषमता से भरे हुए हैं, विष के अणु हैं, तो फिर वो जो किताब है वो विषम हो जाती है, क्योंकि उसमें कुछ जोड़ना घटाना ही तो है, या उसकी बात नहीं माननी है। यानी आपने समता की बात जो उसमें लिखी हुई है, अगर वो नहीं मानी तो विषम हो गई। आपने समता की बात मानी तो समता हो गई। और अगर कोई किताब विषमता से भी भरी हुई लिखी है और उसे मानने वाले समता पर आधारित हैं तो वो विषम बात को मानेंगे नहीं तो वो किताब ऑटोमेटिक सम हो जाएगी या खत्म हो जाएगी। ये प्राकृतिक नियम बाबा साहब ने सारे के सारे समण संघ के दिए हैं। सारे नियम समण संघ के बुद्ध ने लिखे और बुद्ध से उठा के संविधान में डाले और संविधान से उठ के पूरी दुनिया में गए। अफसोस इस बात का है कि पूरी दुनिया संविधान पे समता पे चलती है। जो लोग क्रूर थे, जो यूरोप के अंदर जो लोग क्रूर थे और एक दूसरे को मारा करते थे, और जो अमेरिका में लोग गए जिन्होंने रेड इंडियंस को जम के मारा काटा, उन लोगों ने संविधान अपना लिया। और हमारे यहाँ जो संविधान के जनक थे, जो संविधान के पैदा करने वाले थे, जो संविधान के पितामह थे, जो संविधान के बड़े पितामह थे, जो बुद्ध थे, उनकी औलादें यहाँ लड़ रही हैं, परेशान हो रही हैं, सिर्फ़ एक छोटी सी कमी की वजह से कि वो संघं शरणं गच्छामि भूल गए। और कुछ ऐसे लोगों ने जिनको संघं शरणं गच्छामि का मतलब ही नहीं पता था, उन्होंने कह दिया, हमारी संघ में आ जाओ ये। और कितना हाथ उठा कहते हैं, आओ चेले हमारी संघ में शरण में आ जाओ, अब मैं आपका चेला हूँ। चेला भी कहता है, अब मैं आपका चेला हूँ गुरुजी, अब मैं आपकी शरण में आ गया। अरे भाई, चेला गुरु वाली शरण नहीं है ये ये संघ की शरण है। ये चेला और गुरु वाली जो शरण होती है, ये व्यक्ति की होती है, व्यक्तिवाद पर आधारित होती है, किसी व्यक्ति की शरण में नहीं जाना है। भिक्खु कहते हैं शरणं शरणं गच्छामि, तो भिक्खुओं के संग में भिक्खु जाएगा तो जाओ, कौन मना करता है? मगर यहाँ तो हम अपने परिवार के लोग अपने परिवार की शरण में जाएँगे और इस परिवार को संघ कहते हैं। एक सेंटेंस हमारी ज़िंदगी बदल सकता है, एक सेंटेंस, एक वाक्य हमारी ज़िंदगी वहीं पहुँचा देगा जो सम्राट अशोक के समय हम राजा थे। एक सेंटेंस अगर आप जीवन में 24 घंटे अपने दिमाग में बाँध लो और उस पर चल पड़ो और उसी को सारे सारे माने, तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपकी पहुँच से दूर है पूरी दुनिया में। जहाँ घूमना चाहते हो वहाँ घूम सकते हो, क्योंकि जहाज़ का किराया कम करना आपके हाथ में है। जहाज़ बीस हज़ार में उड़ेगा आपके लिए या दस हज़ार में उड़ेगा, एक कलम से आप उसका सिस्टम बदल दोगे तो जहाज़ का किराया पाँच हज़ार भी हो सकता है और कोई नुकसान नहीं होता पाँच हज़ार में। पाँच हज़ार में भी फ़ायदा होता है जहाज़ कंपनी को, मगर आप नहीं उड़ पाओगे क्योंकि कलम आपकी है नहीं, संग आपका है नहीं। इसलिए अगर उड़ान भरनी है, अगर बच्चों को पढ़ाना है और बच्चों को पूरी दुनिया में छाना है, चीन जैसा जो देश है जो कभी भुखमरी के कगार पर होता था और जिसके यहाँ खाना नहीं होता था और हर कीड़े को खाना पड़ता था, मजबूरी है। लोग कहते हैं ना चीन के लोग कीड़े मकोड़े खाते हैं, शौक नहीं है उनको कीड़े मकोड़े खाने का, कोई प्राकृतिक नियम नहीं है, मजबूरी थी, खाना नहीं था। उन लोगों ने कमर कस ली, और उन्होंने संघ बना लिया और आज अमेरिका परेशान है, फड़फड़ाता है अमेरिका उसके आगे। हमारी तो खैर हालत ही खराब है सिर्फ़ एक संघ बनाने की वजह से। और उनका संघ इतना मज़बूत है कि उस संघ के खिलाफ में कोई बोल नहीं सकता। वो अपने आदमी को ऊपर से लेकर नीचे तक ठंडा कर देते हैं अगर संघ के खिलाफ बोले। करे कुछ भी वहाँ पर, सारे लोग काम करते हैं, सब करते हैं, मगर संघ के खिलाफ नहीं जा सकता। और यहाँ तो हमारे संघों को सारे लोग ले गए। हमें तो ये नहीं पता कि हमारा संघ कहाँ है कहाँ नहीं है। जो कम्युनिस्ट वर्ड है, कम्युनिस्ट का मतलब होता है कम्युनिटी, और कम्युनिटी का मतलब होता है संघ। कुछ नियम कम्युनिटी में कम्युनिस्ट के अंदर खराब बने हुए हैं जो समता पर आधारित नहीं है, वो तो हम कभी लेने वाले हैं नहीं। मगर संघ का जो आधार है वो उन्होंने लिया है, कम्युनिटी का आधार उन्होंने लिया है, कम्युनिटी का आधार पूरी दुनिया ने लिया है, हमारा चला गया। हम छिंद बिंद हो गए, हम स्कैटर्ड हो गए, हम बिखर गए, हम टुकड़ों में बट गए। कभी उनतीस लाख टुकड़े, कभी चार लाख टुकड़े, कभी छह हज़ार सात सौ तैतालीस टुकड़े, कभी जातियों के नाम पर टुकड़े, कभी संगठन के नाम पर टुकड़े, कभी संस्था के नाम पर टुकड़े। मतलब वो जाति और वर्ण तो बहुत पुरानी बात हो गई, अब तो संगठनों पे टुकड़े हो रहे हैं और संगठन वाले सोचने को तैयार नहीं है, क्योंकि गुलाम उनके हाथ से जाता है, जिसको वो अपना भक्त बना लेते हैं, वो गुलाम हाथ से जाता है और उस गुलाम से पैसे भी लेते हैं वो लोग कि तू गुलाम भी बनेगा और पैसे भी देगा। ठीक वही सिस्टम है जिसको वो बार बार लोगों को कहते हैं कि देखो ब्राह्मण के हम गुलाम भी है और हमसे पैसा भी लेता है, और संगठन के हम गुलाम है, संगठन भी पैसा लेता है, और ब्राह्मण भी सारे हमारे अधिकार लेता है और संगठन भी हमारे अधिकार बचा नहीं पाए। किसी को बुरा लग सकता है तो वो यहाँ आए पोर्टल पे और आके बताए कि अधिकार बचे कहाँ। हम बुरे लगने का स्वागत करते हैं, जितनी भी बात है उसका स्वागत करते हैं, मगर भाई बच्चे बचे कहाँ, नौकरी बची कहाँ, जो पढ़ने का अधिकार है वो बचा कहाँ। जो पंद्रह पैसे में मैं स्कूल जाया करता था, आज उस बच्चे की फ़ीस बारह हज़ार, चौदह हज़ार है, उसमें तो ये चौदह पंद्रह हज़ार की फ़ीस लाऊं कहाँ से, कैसे फ़ीस आएगी? कोई कह सकता है मेरे पास तो बड़ा पैसा दे सकता है, अरे दे सकता है, एक आदमी दे सकता है, दो दे सकता है। बाबा साहब ने कहा है पढ़ाना सारे भी दे सकते हैं, खाओगे क्या, बचाओगे क्या, बच्चों को पढ़ाने के बाद दोगे क्या, पढ़ा भी लोगे घर बेच के तो वो घर बनाएगा कैसे? क्योंकि दस हज़ार पंद्रह हज़ार की प्राइवेट नौकरी मिलेगी, एडॉक नौकरी मिलेगी, कॉन्ट्रैक्टरशिप पर नौकरी मिलेगी। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया यानी we the people के तो जितने असेट्स थे वो तो बेच दिए, जो भारत सरकार की जितनी कंपनियाँ थी वो तो चली गई, वो तो भारत सरकार के जो we the people के लोग थे वो बचा नहीं पाए, तो बचा नहीं पाए तो उसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। मगर अभी देर नहीं हुई है, अभी देर इसलिए नहीं हुई है क्योंकि संविधान जीवित है और संविधान बाबा साहब हैं। बाबा साहब ने जितना भी कुछ जाना पीछा वो सब संविधान में लिखा हुआ है। इसका मतलब बाबा साहब खड़े हुए हैं, आपको बुला रहे हैं। क्योंकि बुद्ध क्या कहते हैं, अगर मुझसे मिलना हो तो धम्म को देखना। देखो कितनी बड़ी बात कही गई। हर संत पुरुष ये कहता है कि मैं तो अपने विचारों में हूँ, इस हार्ड मांस में, इस खून में, इस त्वचा में, इस हड्डी में, इस दांत में नहीं हूँ मैं, ये तो खत्म होना होता है। सबसे कीमती चीज़ होती है जो थॉट्स होते हैं, जो विचार होते हैं, जो थॉट्स की जो बुक होती है, जो पूरा पूरा सिस्टम बना के जाते हैं, वो सबसे कीमती होता है।
तो बाबा साहब अपने वॉल्यूम में है, बाबा साहब बुद्ध एंड his dhamma में है और बाबा साहब संविधान में पूरे देश के पिता में है, पूरे देश के, मगर लोग नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? क्योंकि वो विषमता पे चलने वाले हैं, वो विसंविधानवादी हैं, संविधान उनके लिए जहर होता है। तो हम तो संविधानवादी हैं, तो हमारा पिता में हमारा डॉक्टर Ambedkar वो किताब के अंदर मौजूद है। क्या कहती है किताब, क्या कहते हैं बाबा साहब? वी द पीपल, हम भारत के लोग। बस एक सेंटेंस तो कहते हैं, इस हम भारत के लोग को ही तो बुद्ध कहते हैं संघं शरणं गच्छामि। और डॉक्टर Ambedkar कहते हैं we the people of India, आओ इसके अंदर संविधान के अंदर। और क्या कहते हैं बुद्ध कि संघं शरणं गच्छामि। और सारे संत क्या कहते हैं? संगत करनी है, संगत करनी है, साधु संगत करो, साधु संगति में रहो, संगति में रहोगे तो बरकत होगी, तरक्की होगी। सारे लोग ही तो ये कहते हैं। और हमारे महापुरुष भी और हमारे पितामह भी क्या कहते हैं? इकट्ठे रहो, इकट्ठे रहो, साथ साथ रहो, कुरमा बढ़ता है, घर बढ़ता है, तरक्की होती है। एक वाक्य, एक सेंटेंस, बेशक आप अनपढ़ हैं, बेशक अंगूठा छाप हैं, बेशक आप मंद बुद्धि हैं, बेशक शरीर से कमजोर हैं, बेशक घर नहीं है, बेशक कार नहीं है, बेशक जेब में पैसा नहीं है और बेशक एक टाइम की रोटी खा रहे हैं, कुछ नहीं है, इकट्ठे अगर रह गए तो सब आ जाएगा, सब बच जाएगा। ये मंत्र है, ये मंत्र है, क्योंकि धम्म भी बचेगा और बुद्ध भी बचेंगे अगर संगं शरणं गच्छामि होगी। ना बुद्ध बचे ना धम्म बचे जिसका संग नहीं होता। इसलिए तो धम्म खत्म हुआ, इसलिए बुद्ध खत्म हुआ और इसीलिए संविधान खत्म हो रहा है। मूर्ख लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि संविधान कहता है संगं शरणं गच्छामि है, वी द पीपल है। अगर वी द पीपल का मंत्र नहीं समझते, संघं शरणं गच्छामि का मंत्र नहीं समझते, तो संविधान बचाने वाले भी पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, वो संविधान के नाम पर डरा रहे हैं, उनको नहीं पता कि संविधान कैसे बचता है। सर पर रख कर संविधान का फोटो खिंचाकर संविधान नहीं बचता। कोई अगर हाथ में किताब लेके संविधान की फोटो लगाए उससे संविधान नहीं बचता। संविधान बचेगा जब दिन रात दिन रात लोगों को कहेंगे इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ और काम करेंगे। कल संख्या यहाँ 245 थी तो आज अगर 201 रह गई तो टूट गए आज। इसका मतलब काम नहीं हुआ आज, आज सो गए। अगर आज सो गए तो 10 दिन पीछे हो गए। अगर आज संख्या 300 हो जाती तो 10 दिन आगे बढ़ जाते। तो 10 दिन आगे बढ़ना है तो सबको काम करना पड़ेगा। या Sudhir RajSingh का, या ABHISHEK RAJ का, या जो योगेंद्र कुमार हैं, या प्रकाश सिंह हैं, या जो और जो लोग लगे हुए, इनका काम नहीं है। हर व्यक्ति का काम है जो नया आता है, जो पुराना आता है, क्योंकि संघ में नेता नहीं होता। संघ में अगर नेता होता तो हम नेता का गलेवान पकड़ लेते, तेरे को पैसा दिया हमने, तेरे को ये किया हमने, तेरे सपोर्ट में हम आए, तेरे हमने झंडा उठाए, तेरे बैनर उठाए, तेरी बात मानी, बता हमारा अधिकार कहाँ है। हमने तो किसी नेता का गलेवान भी नहीं पकड़ा, हम तो बड़े सीधे सज्जन पुरुष हैं, अगर उसका गले भी पकड़ लेते तो भी बात हो जाती।
मगर संघ में किसका गलेवान पकड़ोगे? क्योंकि आप तो खुद संघ हो, हर व्यक्ति संघ है, हर व्यक्ति को काम करना है, इसलिए अपना गलेवान खुद पकड़ना भाई। जब आप फेल हो जाओ तो शीशे के सामने खड़े होना और अपना गलेवान ऐसे पकड़ के कहना कि हम मर रहे हैं और मेरी वैसे मर रहे हैं, अपनी अपनी वैसे मर रहे हैं, ऐसा बोलना, तब जीतोगे। क्योंकि जिन लोगों ने आपके अधिकार लिए हैं वो 24 घंटे काम करते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं, अपनी पूरी जमा पूंजी तन मन और धन लगाते हैं। यहाँ तो सिर्फ तन और मन की बात करें, धन को आप अपने घर में रखो, धन की आवश्यकता नहीं है, इसलिए काम करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि काम नहीं कर रहे, कुछ लोगों ने काम स्टार्ट कर लिया और बहुत तेजी से कर दिया। जैसे गुजरात में देसाई साहब काम कर रहे हैं, देसाई साहब दिन रात, कितनी उम्र है, बाईपास हो चुकी है सर्जरी, खाना नहीं खा, खा सकते एक टाइम का, पूरी जिंदगी उन्होंने मेहनत की, बड़े ईमानदार व्यक्ति हैं, फिर भी डेली काम कर रहे हैं, मीटिंग पे मीटिंग लगाने की तैयारी कर रहे हैं। तो एडवोकेट रामचंद्रा हैं गुजरात में, दिन रात मीटिंग लगा रहे हैं। अभी आठ महीने पहले तक शांत पड़े हुए थे, अब अचानक उनके अंदर आग लग गई और पूरी जिंदगी उन्होंने कह दिया कि समर संघ में जाएगी और लग गए। गुजरात की दो मीटिंग लगा चुके हैं और गुजरात की मीटिंग कोविड की वजह से रुके तो रुक जाए, वरना चलती रहेगी। तो कटके सर हैं यहाँ पर, रमेश नामदेव कटके सर, क्लास वन ऊप से भी बड़े अफसर हैं, मगर कभी नहीं कहते कि वो अफसर हैं। दिन रात लगे, कह रहे सौ स्पोक नागपुर में बनाने, नागपुर की मीटिंग फिक्स हो गई है तीस तारीख की, कोविड की वजह से नहीं होगी तो यहाँ पोर्टल पर होगी, तो सौ स्पोक बना दिए और कह रहे पूरे नागपुर के हर जिले के अंदर, हर गांव के अंदर मीटिंग होगी और नौकरी छोड़ते फुल टाइम लगने वाले हैं, पूरा टाइम लगने वाले हैं और उनकी टीम पूरी लग गई। तो जमुले साहब लग गए, जमुले साहब इतने बुजुर्ग हैं मगर कह दिया कि नहीं पूरी जिंदगी इसमें देनी है, तो दे रहे हैं, लगातार काम कर रहे हैं। तो महाराष्ट्र के कितने सारे लोग लग गए। तो उत्तर प्रदेश के कई सारे जिलों में तो बहुत छुपे रूप से सीक्रेट काम चल रहा है, जहां दो सौ आदमी तैयार हो चुके हैं जो दिन रात दिन रात इसमें काम कर रहे हैं। तो दिल्ली के अंदर छह सर्कल बन गए, साठ लोग ऐसे हैं जो दिन रात दिन रात इसमें काम कर रहे हैं। तो हरियाणा के अंदर तो बाढ़ आ गई, पहले मीटिंग सबसे ज्यादा दिल्ली की होती है, अब हरियाणा की हो रही है, हरियाणा के तो गांव तक में मीटिंग पहुंच गई, तो लग रहे हैं। तो आज एक फोन हिमाचल से भी आया, कह रहा जी मैं अपने घर में मीटिंग लगाऊंगा सिर्फ वीडियो सुनकर, आप मेरे को दस मिनट का टाइम देना, हम तेरे को बीस मिनट का टाइम देंगे, भाई हमारा तो काम ही है, क्योंकि हमें तो खुद जीना है, जिंदा होना है, तो हमें तो मेहनत करनी है। तो वो भी मेहनत करने को तैयार है, सिर्फ वीडियो सुनकर तैयार हो गया। कह रहा जी मैं सारी वीडियो भेज रहा हूँ आपकी, चारों तरफ भेज रहा हूँ, लोग तैयार हो रहे हैं। ये कंसेप्ट वास्तव में बहुत कमाल का है, इस कंसेप्ट में कोई कमी नहीं है। हम तो कमी पूछते रहते हैं भाई, हो सकता है हमारे महापुरुषों ने, बुजुर्गों ने कोई इस कंसेप्ट में कमी हो गई हो, या मॉडर्न हिस्ट्री में या मॉडर्न टाइम में कोई कमी इसमें आ गई हो, तो बता दो भाई, बता दो भाई। कह रहे जी कोई कमी नहीं है, ये कंसेप्ट कमाल का है। और अफसोस इस बात की है कि इस कंसेप्ट को पूरी दुनिया ने इस्तेमाल किया और हमने इस्तेमाल नहीं किया। देर से आया मगर हमारे हाथ में आ गया, क्योंकि इस कंसेप्ट में सब सबके मालिक हैं। अत्त दीपो भव है इस कंसेप्ट का नाम। अपना मालिक खुद है, अपने राजा खुद हैं, किसी के गुलाम नहीं है। अत्त दीपो भव है यानी खुद ही रोशनी है, खुद ही रोशनी दिखानी है, समझना है और समझाना है, बताना है और पूछना है, बताना और पूछना है, और सिर्फ काम करना है।
काम करना है, कुतर्क नहीं करना है, क्योंकि विचार तो महापुरुष ऑलरेडी दे के गए हैं और समण संघ दे के गए हैं और उसके नियम दे के गए हैं। तो करना क्या है? सिर्फ़ चलना है उसके ऊपर। यहाँ विद्युता नहीं झाड़नी है। यहाँ इस बात का नहीं करना है कि मैं तेरे से ज़्यादा जानता हूँ या मेरा विचार ही है, तेरा विचार है। भैया अपने विचारों को किताब में लिखो, किताब छपा लेना, जिसको पढ़ेगा पढ़ लेगा। यहाँ तो महापुरुषों का विचार चलता है। यहाँ तो बुद्ध से पहले जो हमारे दादा दादी थे, जो पिता थे, माता थे, क्योंकि बुद्ध ने भी उनके विचार माने हैं, वही विचार यहाँ चलते हैं। हमारे तो बाबा साहब के विचार चलते हैं, हमारे तो पिता में है, मॉडर्न हिस्ट्री में बाबा साहब हैं। उनके विचार के अलावा हमें कोई विचार नहीं चाहिए जब तक हम सारे इकट्ठे होकर अपने सारे सुख प्राप्त नहीं कर लेते। जब हम सुखी हो जाएँगे तब और विचार ले लेंगे। अभी तो सुख होने के लिए बाबा साहब का विचार ही हमारे लिए सर्वोत्तम है, सर्वोपरि विचार है, सबसे ऊपर है और सुप्रीम है। इसी विचार पे चलना है, कोई विचार नया लेके नहीं आना है, क्योंकि विचार आपको डाइवर्ट कर देगा। कोई लोग यहाँ आएँगे, तर्क वितर्क करेंगे, वो डाइवर्ट कर देंगे, उससे मिलेगा कुछ नहीं। साठ साल, सत्तर साल लोग विचार दे रहे हैं, विचार दे रहे हैं, विचार दे रहे हैं। यूनिवर्सिटियों में कागज़ के कागज़ लिख मारे हैं, विचार दे रहे हैं, विचार दे रहे हैं। मैं इतना बड़ा प्रोफेसर, मैं इतना ये, मेरा ये विचार, मेरा विचार। परिणाम ज़ीरो, परिणाम माइनस। जो बाबा साहब लाए वो चला गया। अरे तेरे विचार का अचार डाले हम, सारा विचार तेरा जितना भी है उससे हमारे बाबा साहब के अधिकार चले गए। तू यहाँ विचार पे विचार बता रहा है, विचार पे विचार बता रहा है, तेरी कितनी जय जयकार करें। हम जय जयकार उसकी करेंगे जो हमें कुछ दे के जाता है और जिसके विचार से हमें कुछ मिलता है, और वो विचार हमारे महापुरुषों का है, क्योंकि उनसे ही हमें सब कुछ मिला है और उनके विचार में हर चीज लिखी हुई है, हर समाधान है। इसलिए कोई विद्वान आके विचार कहता है तेरा नमस्कार है भाई, धन्यवाद है, अभी साइड में रख, अभी तो हम बाबा साहब के विचार पर चलेंगे। इसलिए टाइम खराब नहीं करना विचार में, विचार यही चलेगा और यही विचार है जो हमको खाना पहले भी दिया था और वो भी अभी भी खाना देगा। इसी विचार ने हमारी जान पहले बचाई थी, ये विचार अब बनाएगा। हम ज़िंदगी में अभी तक सत्तर साल में इकट्ठे नहीं हुए। ashok के समय इकट्ठे हुए थे, बुद्ध के समय इकट्ठे हुए थे, पंद्रह सौ साल राज हमारा रहा। हम थोड़े से इकट्ठे हुए जब संविधान आया था, पूरे इकट्ठे हो जाएँगे तो हमारी सारी मुसीबतें चली जाएँगी। बहुत है हम जनसंख्या में, हम बहुत जागरूक लोग हैं, बस हमको इकट्ठा होना है, यही काम करना है, दिन रात काम करना है, इकट्ठे होके इकट्ठे करना है, इकट्ठे होके इकट्ठे करना है और किसी की नहीं सुननी है जब तक हम इकट्ठे ना हो जाएँ। जब इकट्ठे हो जाएँगे तब किसी की सुनेंगे, क्योंकि तब तक हम बच जाएँगे। अभी तो हम आपातकाल में है, मुसीबत में है, किसी की क्या सुने, अपनी जान बचा लें। और जान सिर्फ़ इसी फार्मूले से बचती है। किसी के पास इससे कोई बेहतर फार्मूला हो तो लेके आए ना, यहाँ लेके आएगा तो बात करेंगे, तो बताएगा, तो पूछेंगे, तो तर्क वितर्क होगा। वैसे समय ही खराब होगा क्योंकि टेस्टेड है, देखा हुआ है, फिर भी हम दो चार मिनट खराब कर लेंगे उसके ऊपर, कोई समस्या नहीं है। फोन करके उसका भी ईगो सेटिस्फाई हो जाए अगर कोई लेके आता है। इसलिए जिद्द जुड़ने की है। पहले भी जुड़े थे तो जीत गए थे, अब फिर जुड़ रहे हैं, जीतेंगे। बाबा साहब ने जोड़े तो जीत गए, जहाँ जहाँ हम जुड़े वहाँ वहाँ जीत गए, थोड़े थोड़े जुड़े तो थोड़े थोड़े जीत गए।
परमानेंट जुड़ेंगे तो परमानेंट जीत जाएँगे, और जब ज़्यादा जुड़ेंगे तो संविधान हमारे लिए तैयार खड़ा हुआ है सल्यूट करने के लिए। आओ मेरे बच्चों, अब तुम वीदा पीपल होके आए हो, बताओ क्या करना है। मेरे बच्चों ऐसे हमसे पूछेगा, तब हम कहेंगे कि जितने हमारे अधिकार चले गए हैं उन पर जरा एक साइन कर दो, वो अधिकार वापस आ जाएँ। जितनी हमारी कंपनियाँ बिक गई हैं जरा एक साइन कर दो, वो कंपनी वापस आ जाए। जितने हमारे बैंक बिक गए हैं जरा एक साइन कर दो, हमारा वो बैंक वापस आ जाए। जितने हमारे लोग बेरोजगार कर दिए जरा एक साइन कर दो, हमारे रोजगार वापस मिल जाए। हमें इतने इतने घर रहने के लिए चाहिए, जरा एक साइन कर दो। बस एक साइन का तो खेल है, और वो संविधान कर देता है अगर हम इकट्ठे होकर जाते हैं। एक सिग्नेचर से, एक कागज से चीजें खराब होती हैं, एक कागज से ठीक हो जाती है। चीजें सारी भारत में ही है, कहीं नहीं गई। रेल आपकी भारत में चलती है, साइन से बिक गई, एक सिग्नेचर से बिक गई, एक सिग्नेचर से वापस आ जाएँगी और दो रेल बन जाएँगी। आपको सिर्फ इकट्ठे होना है, यही काम करना है जब तक हम जीतेंगे नहीं। और यही हमारी जिंदगी है और यही हमारा मकसद है, और इसी मकसद को प्राप्त करने के लिए हमें संविधान को मानते हुए आगे बढ़ना है। धन्यवाद।
ये, अ, क्योंकि आज बहुत सारे वकील भाई यहाँ पे इकट्ठा हैं और अलग अलग स्टेट से, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे बहुत सारे वकील भाई आए हैं। और अभी ये बात हुई है कि आने वाले सोमवार को हम हाउस में ये प्रपोजल रखेंगे कि वकीलों का जो संघ है वो अपना काम शुरू करे और ओपीडी जैसे डॉक्टर लगाते हैं वैसे कंसल्टेशन वकील ऑनलाइन देना शुरू करें। तो उसमें जो वकील साथी एक्टिवली काम करना चाहते हैं वो अपना फोन नंबर और अपना एरिया ऑफ प्रैक्टिस और अपना जिस जगह पे वो हैं, जिस कोर्ट में वो हैं, वो चैट बॉक्स में डाल दें ताकि उनसे बात हो जाए और हम जो हमारा कंसल्टेशन ऑनलाइन करने की का एक प्रपोजल है उस पर काम करना शुरू कर सकें। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.